हम नहीं से पिछले वीडियो में हमने MS Word के कुछ बेसिक्स के बारे में जनकारी डी ती, आज हम आगे कुछ और सीखते हैं, यहां पर हमने पहले font वाले section के बारे में जनकारी डी यहां पर कौन कौन से टूल दिए गए हैं और कैसे कैसे काम करते हैं, आज हम जानेंगे कि पेराग्राफ एक्षिन की टूल कैसे काम करते हैं, तो जब आप MS Word में टाइप करना शुरू करते हैं, तो आप कहीं पर भी कर्शर रख लेते हैं, और सीधे सीधे टाइप करने लग जाते हैं, यहां पर हम हिंदी के लिए Unicode font पर इस्टमाल कर रहे हैं, और English font आपके computer में द पर दिया गया है, justify, तो यह जो left पाला option है, यह जब आप type करते हैं, तो by default आपको मिलता है, यानि कि यह text है, वो सभी left side से चिपका के लगे हूँ है, जबकि right side से page पर यह disturb है, और अगर हम इस को center कर देते हैं, यानि control के साथ E का इस्तमाल करते हैं, तो आपके जो भी पूर लिखा हुआ paragraph है, वो center के साथ में adjust हो जाएगा, आपके page के center से लिखा जाएगा, और अगर आप इसे write करते हैं, तो यह write के साथ में align हो जाएगा, यानि right से सारे अक्षर आपके ठीक मिले हुए आएंगे, और left से यह disturb रहेंगे, लेकिन यहाँ पर एक और option बहुत बढ़ि तो आपके जो paragraph है, वो donut side से एक बराबर हो जाएगा, राइट और left से, आप देखेंगे, हमने यह आपर justify का इस्तमाल किया, तो यह देखेंगे, यह वाली line, left वाली और right वाली दोन साइट से बराबर होगी, तो यह चार option है, आप जैसे आपको सुभधा हो, आप उसी साथ स इसका सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसके बाद दिया गया है, यहाँ पर line spacing, line spacing होती है, आपकी line के बीच की दूरी, यह पहली line है, यह दूसरी line है, यह तीसरी, चौती, पांचमी, चटमी, और इनके बीच में जो gaping है, वो है line spacing, तो इसको देख लेते हैं, कैसे काम करती है, इसके लिए हम बीच वाली line हो का इस्तमाल करते हैं, दौनों को हमने select कर लिया, और यहाँ पर हम जाते हैं, line spacing option पर, आप देखेंगे, यहाँ पर, भी जो line spacing हमने ले लखी है, वो है 1.15, यहाँ पर 1.0 से शुरू होकर 3.0 तक सारे option दिये गए हैं, यहाँ पर देखिए, ज आपके line के बीच में देखें कितना space आगए है, इसी तरीके से आप अपने page पर इसको मंचाहे रूप में इस्तमाल कर सकते हैं, यहाँ पर, line spacing की ज़रूरत इसलिए पढ़ती है, कि आपका, जो page है, मानिए, आपने 4 का कोई page लिया है, और आपके पास material कम हैं, तो आप line spacing के इसकमाल से अपने page पर उस पूरे material को भर सकते हैं, तो यहाँ पर इसके इलावा दो option और दिए गए हैं, अगर यहाँ पर दो paragraph होते हैं, तो आपको दिखा देता है, अब यहाँ पर देखें हमारे बास तीन paragraph हमें बना लिए हैं, जब आप इनको select करेंगे, तो यहाँ पर आपको option दिखाए देगा, add space before paragraph और remove space after paragraph, तो before paragraph space भी यहाँ पर मिलता है हमें, और after paragraph space मिलता है, यह वाला space, line space की तरही है, यहाँ पर paragraph से paragraph के बीच की दूरी में अंतर आ जाएगा, तो चलिए करके देख लेते हैं, यहाँ पर करते हैं, add space before paragraph, तो आप देखेंगे, paragraph के जो पहले वाली line है, वहाँ पर अंतर आ गया, इसको हटाएंगे, तो यह अंतर खतम हो जाएगा, यह देखें, पहले आ गया, और इसके बाद में जब आप after करेंगे, तो यह आफ्टर में भी आजाएगा, इसको हटा देखेंगे, तो यह अंतर खतम हो जाएगा, दोनों paragraph आप आपको पता चलेगा, आफ्टर, ऊपर कोई अंतर नहीं आया, लेकिन नीचे अंतर आ गया, इस पराग्राफ के बाद में, इसी तरीके से अगर हम बिफोर करेंगे, तो ऊपर भी अंतर आ जाएगा, तो आप के ऊपर डिबेंड करता है, कि आप इस option का इस्तमाल अपने इस पराग्राफ को पूरे को हाइलेट करेगा, आप एक वर्ड को हालेट करना चाहेंगे, तो वहाँ पर भी वो option यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो यह तरीके से highlighter की तरह ही काम करते है, इसके बाद option आता है, यह बादर का, यहाँ पर आपने text के 4 तरह बाटर लगा सकते हैं, यह देखिए, अगर आपके पास कोई table है, तो आप उसको भी water लगा सकते हैं, table के आप आप आपको आगे समझाएगे, तो अगर एक horizontal line आपको लगानी है, तो आप इस option का इस्तमाल कर सकते हैं, यह देखिए, यहाँ पर horizontal line आ गई, तो इस तरीके से आप इस option का इस्तम और लगाने हैं, तो bullets नमरीं के लिए हमने यहाँ पर एक list ली है, अब इस list पर bullets लगाने हैं, यानि कि आपको number डालने हैं, नमर की जगे पर एक bullets और होते हैं, तो आप इस तरीके से bullets डाल सकते हैं, यह bullets लगाने के बाद में जब आप enter करेंगे और नया शक्त लिखेंगे, तो आप बड़े आराम से वो शक्त लिख पाएंगे, ठीक है, और यह bullets भी कई तरीके के होते हैं, तो आप select कर लीजें, यहाँ आपको bullets के लिए पूरी library मिल जाएगी, आप जो भी bullets लगाना चाहते हैं, वो इस library का इस्तमाल करके आप लगा सकते हैं, इसी प्रकार से अगर नमबर लगा सकते हैं, और नमबर लगाने के बाद में जब आपको नया नमबर लगाना हो, तो आप बस simple enter कीजिए, और type करते हैं, अब इस list को और भी बढ़ा करना है, या आपको अलग-अलग तरीके से यह list बनानी है, ट्री जो तरीका होता है, वो list को आप आपको यहाँ अब यहाँ फ़लों के नमबर लगाने हैं, आप यहाँ पर हम एंटर करेंगे इसको और यहाँ पर हम tab की का स्वाद करेंगे, तो यहाँ पर इसके एक sub heading आगए, इसके नीचे यह heading हो गई, और heading हो गई, और hier इहाँ फ़लों के नम हम टाइप करेंगे, आम आम इस तरीके से हमने इसके नीचे सब लगा दिया अगर आपको आपको और कोई अपर इस तरीके से लिख सकते हैं और डॉम अगर इसमें और कोई परिशानी हो तो आप हमें कमेंट करके पूँच सकते हैं वो हम आपको यहां पर बता देंगे इसके बाद यहां पर आपको दिखाई देता है एक option और यह है शॉर्टिंग कराने का जैसे आप एकसल में शॉर्ट कराते थे उसी तरीके से आप यहां पर इसे तरीके से आपको इसे इसेंडिं करना है तो यहां से बस्पेस इसेंडिंग आपको इस्टमाल करना है और ओके कर दो तो यह descending हो इसके बाद एक option दिया गया है यह आपके जो आपने tab इस्तमाल किया है यह आपने paragraph marks जो भी आपके जितने भी paragraph marks हैं उनको शो कर देगा कभी-कभी होता गया है कि गलती से यह paragraph marks पर टिक लग जाती है तो यहाँ पर यह आपका जो टाइप की यह document है उसके बीच बीच में कुछ ऐसे निशान आ जाते हैं तो इनसे गबरानी की जुरूत नहीं है इसमें simple यह निशान किस-किस चीज के में दिखा देता हूँ अगर आप एंटर करेंगे तो यहाँ पर एक उल्टी भी बन जाएगी और अगर आप एक स्पेस लगाएंगे तो एक डॉट आ जाएगी यह डॉट इसके बाद में अगर आप टैब इसमाल करते हैं तो एक एरो आ जाएगी तो यह कुछ पैराग्राफ के marks दिये गए हैं इसका य आपको पसंद आया होगा अगले वीडियो में हम फिर इसके आगे की जनकारी लेंगे तब तक के लिए गुडबाई और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और अगर कुछ आपको कोई क्यारी आपको पूछनी हो तो हमें कमेंट कीजिए धन्यवाद